फ्रेंड्स, आज मैं आपको london के टावर के बारे में बताऊंगी। ये एक ऐसी इमारत है जो जीत की निशानी के तौर पर बनी, लेकिन मौत का महल बन गई। टॉवर ऑफ लंदन का इतिहास, टॉवर ऑफ लंदन की इमारत london शहर के बीचों बीच खड़ी एक पुरानी इमारत है। लगभग एक हजार साल पुरानी इस इमारत की अपनी अलग कहानी है, एक अलग इतिहास है, जो कि इसमें रहने वालों की मौत की कहानी है। जी हाँ, मौत की कहानी। इस इमारत में मौत, फांसी, हत्या और अत्याचारों की ऐसी वारदातें हुई हैं जो आज तक महसूस की जाती हैं। इस इमारत की दीवारों में आज भी मौत की उन चीखों को आसानी से महसूस किया जा सकता है। ब्रिटेन की राजधानी london के बीचों बीच थेम्स नदी के किनारे ये भव्य इमारत स्थित है। इस इमारत का निर्माण सन 1078 में विलियम ने कराया था। इस इमारत को बनवाने में फ्रांस से बेशकीमती संगमरमर और पत्थरों को मंगवाया गया था। इस इमारत का परिसर बहुत बड़ा है और इस परिसर में और भी कई इमारतें हैं। एक शानदार समय था जब यह ब्रिटेन का शाही महल था। आपको बता दूं कि अपने दौर में यह इमारत राजसी बंदियों के लिए एक कारागार थी। यह महल अनेक मृत्युदंड और हत्याओं का साक्षी रहा है। इमारत में यहाँ के राज परिवार के लोगों के ही खून के छींटे हैं जो कभी-कभी इंसानी दुनिया में लोगों को कुछ महसूस करा देते हैं और लोग उन्हें भूत, प्रेत और रूहों का नाम देते हैं। इस इमारत में सर कलम करना भी एक सजा के तौर पर प्रयोग किया जाता था। हेनरी अष्टम, जिसका जन्म 28 जून चौदह सौ इक्यानवे में हुआ था, एक ऐसा पराक्रमी और कठोर शासक था जो अपने जन्म से लेकर मौत तक london का शासक बना रहा। टॉवर ऑफ लंदन में इस शासक के कारनामे बहुत थे। हेनरी लॉर्ड ऑफ आयरलैंड था। हेनरी की कठोरता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उसने अपनी दूसरी पत्नी को खुद ही मौत की सजा सुना दी। हेनरी की पहली पत्नी एनारान की कैथरीन थी, दूसरी पत्नी मशहूर एनी बोलिन थी। हेनरी को उस समय एक उत्तराधिकारी यानी कि बेटे की जरूरत थी। उस समय एनी बोलिन गर्भवती थी, लेकिन एनी को डर था कि कहीं पूर्व की भांति इस बार भी कोई अप्रिय घटना ना हो जाए, एबॉर्शन ना हो जाए।
एलिन का गर्भपात हो गया और राजा हेनरी ने उसे मौत की सजा सुना दी। एनी ने एक खास फ्रांसीसी अंदाज में मौत को गले लगाया, घुटनों के बल टॉवर ऑफ लंदन के अगले हिस्से पर बैठ गई और एक बड़े से फरसे से उसका सर कलम कर दिया गया। एनी की मौत के बाद भी हेनरी ने अपनी एक और पत्नी का सर कलम करवाया था। ऐसा माना जाता है कि आज भी एनी का भूत टॉवर ऑफ लंदन में भटकता रहता है। एक बार की बात है, टॉवर ऑफ लंदन के एक चौकीदार ने कुछ ऐसा ही मंजर देखा था। चौकीदार के अनुसार 12 फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन में सर्दियों की रात थी और वो टावर के परिसर में रखवाली कर रहा था। तभी उसने ग्रीन टावर के पास किसी सफ़ेद साए को देखा, जो देखने में एकदम रानी की तरह लग रही थी, लेकिन उसका सर धड़ पर नहीं था, बल्कि वो अपने सर को अपने दाएं हाथ में पकड़े हुए थी। चौंकने वाली बात यह थी कि वो तारीख भी वही थी, यानी कि 12 फरवरी, जो कि सन पंद्रह सौ चौवन में थी। और हेनरी ने अपनी दूसरी रानी लेडी जेन ग्रे का सर कलम करवाया था। इसके अलावा एनी बोलिन और लेडी जेन ग्रे अक्सर लंदन के उस भव्य टावर में देखी जाने लगी। टावर के बारे में भूत प्रेत की धारणा कितनी सही है इसका तो कुछ पता नहीं, लेकिन हेनरी अष्टम के इस खौफनाक कारनामे ने जहां लोगों को जिंदगी से दूर कर दिया, वहीं इस इमारत को एक अविस्मरणीय इतिहास भी दे दिया। एनी बोलन और जेन ग्रे के अलावा भी कई अन्य लोगों की रूहें इस टावर में बेखौफ घूमती रहती हैं। सन 1541 में एक शाही कर्मचारी को मौत की सजा सुनाई गई थी। उस पर आरोप था उसने बही खातों के साथ छेड़छाड़ की थी, इसलिए उसे कुल्हाड़ियों से काटकर मौत के घाट उतार दिया गया। ऐसा माना जाता है कि वो निर्दोष था। वो कर्मचारी आज भी इस टावर के प्रशासनिक भवन में देखा जाता है। उसका शरीर शत विक्षत होता है, उसके हाथ में कुल्हाड़ी होती है। इस टावर में बहुत सी अजीबो-गरीब चीजें आप देख सकते हैं। यहाँ जानवरों को बांध कर रखा जाता था और वो भी केवल मनोरंजन के लिए। दुनिया भर के लोगों के जेहन में किसी भी सुनसान या पुरानी इमारत खंडर को देखकर एक अजीब सा एहसास तो जरूर होता है। जहाँ भी हम कहीं कोई सुनसान इमारत देखते हैं तो हमारे दिमाग में उस इमारत में रहने वाले लोगों के बारे में जानने की जिज्ञासा जाग ही उठती है। कभी-कभी ऐसी जगहों पर लोग किसी आत्मा, रूह या भूतों को देखने का दावा भी करते हैं। जो लोग इन पर विश्वास करते हैं वो तो इसे मान लेते हैं, लेकिन जो नहीं करते उनके लिए वो महज एक पुरानी इमारत होती है। लेकिन यह सच है कि दुनिया में हर वर्तमान का भूतकाल होता है और सबका कुछ ना कुछ इतिहास होता है। और जहाँ तक रही बात भूत प्रेत की, रूहों की, तो वो तो हम इंसानों की तरह ही इस वायुमंडल में रहते हैं। बस अलग होता है तो उनका रहने का तरीका। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिलती रहें। अभी london के टूर पर हूँ, इसके बाद यूरोप में किस कंट्री में जाऊँगी इसकी भी जानकारी आपको ज़रूर दूँगी और सभी जगह की video बनाकर लाऊँगी। टॉवर ऑफ लंदन में आत्माओं का राज जानकर आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। टॉवर ऑफ लंदन के आत्माओं की इस राज को क्या आप पहले से जानते थे? आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कब और कैसे पता लगा। मुझे तो आज यहाँ आकर ही पता लगा जब मैंने यहाँ पर ये कहानियाँ लिखी हुई देखी और पढ़ी और लोगों से सुनी। टॉवर ऑफ लंदन में घूमते समय जो हमें ऑडियो विजुअल दिया गया था उसमें भी ये सब कहानियाँ चिन्हित थीं, लिखी हुई थी और सुनाई भी गई थी। अब से पहले मैं आत्माओं या भूतों में यकीन नहीं करती थी, लेकिन अब लगने लगा है शायद इन पर यकीन करना चाहिए। आपकी क्या राय है? क्या आप आत्माओं और रूहों पर यकीन करते हैं? क्या आपको लगता है कि ये होती हैं? क्या सच में भूतों का अस्तित्व है? क्या सच में आत्माएं होती हैं? क्या आप कभी किसी रूह से मिले हैं या आपको किसी अपने ने बताया है कि उसकी किसी रूह से मुलाकात हुई? ज़रूर बताइएगा।